हेलो एवरीवन, राधे राधे। आप सभी का हमारे चैनल में है बहुत बहुत स्वागत। आज के वीडियो में शेयर करूँगी आप सभी के साथ अपने नए घर की दिनचर्या। देखिए, जब आप नई जगह जाते हैं, नए लोगों के पास जाते हैं, तो आपका जो रूटीन होते हैं ना, सब कुछ चेंज हो जाते हैं। मेरे साथ भी बिल्कुल ऐसा ही हुआ। पुराने घर में जीने का कुछ अलग ही अंदाज़ था और नए घर में कुछ अलग हो गया है। मैं कोशिश पूरी करती हूँ कि जैसे मैं पहले रहती थी बिल्कुल वैसे रहूँ, लेकिन ऐसा नहीं हो पाता है। बहुत सारी चीज़ें जो है ना आपकी बदल जाती हैं आपके ना चाहते हुए भी। तो मेरे साथ भी बहुत सारी चीज़ें बदली हैं, लेकिन धीरे धीरे कोशिश करूँगी कि जो पहले की ज़िंदगी थी ना, वही जो है ना इस घर में जीने की पूरी कोशिश करूँ, क्योंकि मुझे हमेशा जो जैसी मैं हूँ ना, मुझे वैसे ही जो है ना जीने में बहुत अच्छा लगता है। बस यहाँ पर झाड़ू पोछा वगैरह हो गया था तो बस सोफ़ा वगैरह एक सा लगा देती हूँ। सुबह ही जितना कोशिश करती हूँ कि जितना काम जो है ना अच्छे से हो जाए उतना हो जाए। फिर जो है ना दोपहर में बारह बजे तक जो है ना इतनी ज़्यादा थकावट हो जाती है, फिर काम नहीं होते। और घर के भी बहुत ज़्यादा पेंडिंग काम पड़े हुए हैं, तो कभी यहाँ मार्केट जा रहे हैं, कभी वहाँ मार्केट जा रहे हैं, तो मतलब इसमें भी जो है ना आपका अच्छा खासा समय जो है ना निकल जाता है। इसलिए मैं पूरा जितना भी मेरा घर का काम होता है सुबह ही निपटा लेती हूँ। और आजकल जो है ना मैंने अपना योगा बिल्कुल बंद कर रखा है। पहले एक बहाना था कि दिवाली आने वाली है, बहुत सारी मिठाइयाँ खानी है, तो योगा बंद कर दिया था। तो जब से जो है ना अब शुरू हो ही नहीं पाया है। कोशिश करूँगी थोड़ी सी सर्दी कम हो जाए तो शुरू फिर से करने की पूरा इरादा है। बस यहाँ पर अपने पोंछे को मैंने अच्छे से धोकर जो है ना रख दिया है। इसके बाद सबसे पहले मैं अपनी बाथरूम वगैरह साफ़ कर रही हूँ और बाथरूम साफ़ करने के साथ साथ जो है ना सामने मशीन में जो है ना मैंने कपड़े भी लगा दिए हैं, तो साथ ही साथ मेरे कपड़े धुल जाएंगे और मैं जो है ना अब नहाने जाने वाली हूँ। और उससे पहले जो है ना मेरे घर के जो हमारे यहाँ तो इसको कंगई बोलते हैं, आप क्या क्या बोलते हैं मुझे बताना ज़रूर। तो हमारे यहाँ तीनों के अलग अलग बाल काटने वाले जो कंघे होते हैं तीनों के अलग हैं और बहुत ज़्यादा गंदे से हो रहे हैं। मेरे मेरा और एरम का बहुत कम होता है, पंडित जी का थोड़ा सा ज़्यादा हो जाता है क्योंकि वो डाई करते हैं ना तो ब्लैक ब्लैकपन उसमें आ ही जाता है। तो सारे कंघे जो है ना मैंने एकदम साफ़ किए हैं। इसी तरह से जो है ना डेली एक ना एक काम तो जो है ना निकल ही जाता है। जैसे कि आज कंघों की क्लीनिंग करनी है, कभी कुछ करना है, कभी प्रेस करनी है, कभी कुछ करना है, तो मतलब एक काम तो हमेशा एक एक्स्ट्रा होता ही होता है। बस उसके बाद मैंने नहाया। आज आज जो है ना मुझे सिर भी धोना था क्योंकि आज है बुधवार। बुधवार के दिन मैं हमेशा सिर धोती हूँ, आप लोगों के साथ शेयर भी करती हूँ। और ये वाली साड़ी जो है ना मैंने निकाल दी है क्योंकि ये थोड़ी सी मोटी है और सर्दियों में जो है ना इस तरह के कपड़े पहन जाते हैं, फिर अलमारियों की शोभा बढ़ाते रहे, क्या मतलब है, रखे रहते हैं। ये साड़ी जो है ना आज से पाँच छः साल पुरानी है, बहुत पुरानी है। अब इसको जो है ना मैं मार्केट आने जाने में मैं नहीं पहनती हूँ, इसलिए मैंने घर में निकाल दी है। जितने दिन पहनूंगी उतने दिन यूज़ हो जाएगा। और हमेशा जो है ना चीज़ों को समेट के मत रखो, यूज़ करो उनको और हटाओ। फालतू में जो है ना घर को कभी भरकर मत रखो, कोई मतलब नहीं बनता है। मेरी खुद की ऐसी सोच है, आपकी क्या सोच है मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। बस नहाने के बाद जो है ना मेरे ये कपड़े जितने मेरा ड्रायर हो चुके हैं ना वो सारे कपड़े मैं छत पर डाल दूंगी, क्योंकि अभी है सर्दियों का टाइम, धूप जो है ना बहुत कम कम वो अब हो गई है और नए घर में जो है ना कपड़े डालने की थोड़ी सी कम व्यवस्था है। धीरे धीरे व्यवस्थाएं जो है ना बनेंगी, लेकिन टाइम जो है ना लग जाता है चीज़ों में।
और आज जो है ना मैंने सिर धोया ना तो उसके बाद इतनी ज़्यादा मुझे सर्दी लग रही थी कि मुझे ऐसा लग रहा था कि बस मैं कब चाय पी लूँ। तो मैंने यहाँ पर अपने लिए चाय रखी है। ये पूजा कर रहे थे तो इनसे भी पूछा कि आप पियोगे, तो इन्होंने बोला हाँ पीऊँगा। और आज सर्दी थोड़ी सी ज़्यादा लग रही थी तो मैंने यहाँ पर चाय रख दी है बनने के लिए, क्योंकि जब तक मेरी चाय बनेगी तब तक मैं ऊपर अच्छे से कपड़े सुखा लूँगी और छोटी मोटी जो है ना अपनी तैयारियाँ करके जा रही हूँ छत पर कि साथ के साथ दो चार काम निपट जाए, उतने निपट जाएँ। और फिर ना मेरे भगवान को स्नान जो है ना मैंने करा दिया है। आप सोचोगे भगवान को स्नान नहीं कराया, तो वो मैंने पहले ही करा दिया। कपड़े वगैरह जो है ना मैं बाद में ही सूखने डालती हूँ। और इस तरह से जो है ना कपड़े सूखने की जो है ना जुगाड़ चल रही है। इस तरह से कुछ इस चार पाइपें डाल देते हैं, कुछ इस तरह की बाउंड्रियाँ जिसे बोलते हैं वैसे तरह से डाल देते हैं। अभी तार वगैरह जो है ना नहीं, रैग वगैरह कुछ अभी लेकर नहीं आए हैं, तो धीरे धीरे करके एडजस्ट करने में, नई जगह जब हम जाते हैं ना तो छोटी छोटी चीज़ों को इकट्ठा करने में बहुत टाइम लगता है। और मुझे तो ऐसा लगता है एक मिडिल क्लास फैमिली में छोटी छोटी चीज़ों को जोड़ने में ना पूरी ज़िंदगी लग जाती है, एक परफेक्ट ज़िंदगी बनाने में, और परफेक्ट ज़िंदगी जो है ना कभी बन ही नहीं पाती। तो बस यहाँ पर इस तरह से मैंने कपड़े डाल दिए हैं, साथ के साथ अपने मैंने बाल भी खोल दिए थे जितने मेरे बाल सूख जाएंगे, क्योंकि अभी सर्दियों के टाइम ये दिक्कत रहती है, अगर बाल अगर आप काफ़ी देर तक बांधे रखो ना, ऐसे एक जुट्टा सा बना के रखो ना, तो सर ठंड जो है ना आपके सिर तक पहुंच जाती है और सिर जो है ना दुखने लगता है। काफ़ी सारे लोगों के साथ ये दिक्कत आती है। तो मैं तो हमेशा जब भी छत पर जाती हूँ ना बाल थोड़े से खोल लेती हूँ। और ये है आज का श्रृंगार। थोड़ा सा श्रृंगार रह गया था तो बस उसी को जो है ना पूरा कर रही थी यहाँ पर। और जब तक वीडियो में ठाकुर जी को ना दिखाऊं वीडियो बहुत अधूरा अधूरा सा लगता है। और आप लोग भी बोलते हो दीदी आपने ठाकुर जी नहीं दिखाए, तो ये है आज का श्रृंगार। ये वाइट वाली पोशाक जो आप देख रहे हो मैंने खुद ने बनाई थी और ये पोशाक मैं जब भी पहनाती हूँ राधा कृष्ण जी पर बहुत ज़्यादा सुंदर लगती है। तो प्रेम से बनी हुई चीज़ की जो है ना बात ही कुछ निराली होती है। आप पैसों से कुछ भी खरीद लीजिए, लेकिन पैसों जो प्रेम का मुकाबला होता है वो बहुत कम रहता है। तो बस इस आज है इस तरह का श्रृंगार ठाकुर जी का। बस इसके बाद जो है ना अब करूँगी खाने पीने की तैयारी। और पंडित जी जो है ना अभी भी पूजा में बैठे हैं, क्योंकि उनको तीन से चार घंटे सुबह में लग जाते हैं। पंडित जी ज़्यादातर जो है ना पाँच बजे से पूजा में बैठ जाते हैं और नौ या साढ़े नौ या दस बजे तक जो है ना उनकी पूजा कंटिन्यू चलती है। तो इस तरह का रहता है। बस चलिए बनाते हैं आज खाने में कुछ खास बनाएंगे, देखते हैं क्या बनने वाला है।
तो सब्ज़ी जो है ना मैंने बना दी है, इसके बाद बनाऊँगी फटाफट रोटियाँ। आटा जो है ना कम से कम आधा एक घंटा पहले मैं उसल कर जो है ना रख देती हूँ, ताकि जो है ना आटे में थोड़ा सा लोचपन आ जाए। और सर्दियों में जो है ना हमेशा गर्म पानी से ही मैं आटा उसनती हूँ, ताकि अच्छी रोटियाँ बने, क्योंकि ठंडे पानी से अगर आप आटा उसनोगे ना तो मतलब तना तना सा आटा हो जाता है, अजीब टाइप का आटा होता है, आपकी रोटियाँ जो है ना फटने लगती है। तो मैं हमेशा गर्म पानी से ही उसनती हूँ, हल्का गुनगुना पानी से। बस यहाँ पर मैंने रोटियाँ बनाना स्टार्ट कर दी हैं। पहली रोटी बनाऊँगी गई गाय के लिए, दूसरी बनाऊँगी अन्नपूर्णा माता के लिए और तीसरी बनाऊँगी अपने लड्डू गोपाल के लिए। तो इस तरह से तीन रोटियाँ तो फिक्स होती हैं, दो लड्डू गोपाल के लिए बनाती हूँ, सॉरी मुँह से निकल गया। तो इस तरह से जो है ना मैं सबसे पहले भोग लगा दूँ, गाय के लिए निकाल के रख दी है। बस सारा खाना पीना सबका हो गया। उसके बाद एक बार पूरे घर में झाड़ू ज़रूर लगाती हूँ और जितना भी थोड़ा बहुत घर अगर थोड़ा बहुत फैल जाता है, जैसे होता है ना बच्चा कहीं पढ़ रहा है, जैसे कमरे में पढ़ता है तो किताबें वगैरह फैला देता है, कभी कहीं से कोई सामान उठाया वहीं पर छोड़ दिया, तो वो सारी क्लीनिंग वगैरह मैं करती हूँ। उसके बाद लगा दिया देखिए झाड़ू लगाऊँगी, पोंछा नहीं लगाऊँगी क्योंकि पोंछा देखिए सुबह हो लग चुका है। दो दो बार पोंछा लगाना मेरी बस का नहीं है तो मैं नहीं लगाती हूँ। तो केवल जो है ना पूरे घर में झाड़ू लगा दिया है और घर जो है ना एकदम क्लीन रहता है, कोई दिक्कत नहीं होती। सिर्फ एक बार आप पोंछा लगा दो सुबह तो बढ़िया चलता है, क्योंकि देखिए बच्चा अब समझदार हो गया है तो इतने ज़्यादा पैर वगैरह नहीं उछड़ते हमारे घर में, गिने सुने तीन ही सदस्य तो इतनी दिक्कत नहीं आती। बस अब जो है ना मैं उल सुलझाऊंगी अपने बालों को, और जिस दिन सिर धोती हूँ ना उस दिन बालों को सुलझाना मतलब मेरे को बड़ा हेक्टिक लगता है। थोड़े से आपके लंबे बाल हो ना तो बड़ा दिक्कत लगती है, थोड़ा सा टाइम लेते हैं सुलझने में बाल, और मेरे बाल तो बहुत ज़्यादा उलझते हैं। तो बस आज जो है ना अपने बालों को थोड़ा सा सुलझाऊंगी बढ़िया सा, और मुझे ना मेहंदी भी लगानी है, तो सोच रही हूँ कि आज लगाऊँ कि कल लगाऊँ, देखती हूँ। मतलब मेहंदी सर्दियों में जब लगानी हो ना तो सोचना पड़ता है कि मतलब कब मेहंदी लगाऊँ, बहुत ज़्यादा ठंडी लगती है और मेहंदी आप बाल में लगा लो ना तो बिल्कुल नीचे रहा नहीं जाता, ऐसा लगता है सिर्फ धूप में बैठो। देखती हूँ कब लगाऊंगी, लगाऊंगी जब आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। काफ़ी लोग मुझसे पूछ रहे थे दीदी आप मेहंदी कैसे लगाते हो बालों में, हमारे साथ शेयर करो, तो लगाऊंगी पक्का आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। तो इसी तरह से जो है ना हमारी दिनचर्या रहती है नए वाले घर में, छोटी छोटी चीज़ों को जोड़ते जोड़ते जो है ना ज़िंदगी चल रही है और एक दिन जो है ना इसी तरह से हमारी ज़िंदगी ख़त्म हो जाती है। मिडिल क्लास फैमिली में जो है ना इसी तरह का जीवन होता है। आप भी मेरी तरह, आप भी लोग, आप लोगों की ज़िंदगी भी जो है ना मेरी तरह ही होगी। तो छोटी छोटी चीज़ों को इकट्ठा करने में एक टाइम लगता है, यूँ चुटकी बजाते हुए ना जो सब कुछ नहीं बदलता, काफ़ी सारा समय जो है ना लगता है। तो धीरे धीरे अपनी जर्नी जो है ना आप लोगों के साथ वीडियो के तहत मैं शेयर करती हूँ और मुझे बहुत अच्छा लगता है। आप लोग प्यार भी बहुत करते हो, बहुत अप्रिशिएट करते हो और मेरे वीडियो को बहुत लाइक भी करते हो, तो दिल से खुशी होती है और आप लोगों के लिए कुछ ना कुछ नया बनाने की मैं पूरी कोशिश करती हूँ।
और जिस दिन सिर धोती हूँ ना, उस दिन मैं बहुत ज़्यादा तेल नहीं लगाती अपने बालों में, हफ़्ते में दो बार ही मैं ऑयल लगाती हूँ। अगर आप डेली ऑयल लगाएँगे ना तो आपके सिर में जो है ना गंदगी ज़्यादा इकट्ठी होती है और आपके बाल जो है ना बिल्कुल भी नहीं बढ़ेंगे। तो हमेशा हफ़्ते में दो बार तेल लगाएँ और अच्छे से लगाएँ।
सारे काम कूच कर कुरू के जो है ना मैं अभी बैठी हूँ, इनका इनका इंतज़ार कर रही हूँ क्योंकि ये गए हैं अपने किसी दोस्त को जो है ना थोड़ा बाहर तक छोड़ने गए हैं, आने वाले हैं शायद, मुझे लगता है इनकी ही बाइक आ गई है। तो मैं जाने वाली हूँ अभी मार्केट, क्योंकि मुझे छोटे मोटे जो है ना बहुत सारे काम निपटाने हैं, घर के भी बहुत सारे पेंडिंग काम हैं जो कि धीरे धीरे होंगे, तो उसी सिलसिले में जो है ना जाना है मार्केट। आ गए, चलिए मैं खोलती हूँ।
आ रही हूँ, आ रही हूँ, आ रही हूँ। आप तो इतनी लेट आए,
लेट कहाँ हुआ?
कहाँ रह गए थे?
नहीं मैंने बस के चक्कर में ही दो मिनट बस आ गई।
और देखिए बाल काटने वाले कंघों को जो है ना हमेशा इस तरह से चमका कर रखिए, उनको हमेशा साफ़ करके रखिए। कभी भी गंदे कंघों को अपने बालों में ना लगाएँ और घर की हर एक सदस्य के पास जो है ना अलग अलग कंघा होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखें, क्योंकि अगर एक को डैंड्रफ होगा और आप उसका कंघा यूज़ करोगे तो आपके बालों में भी डैंड्रफ हो जाएगा। तो हमेशा अलग अलग कंघियों का यूज़ करें। तो मेरे पास भी हमारे यहाँ तीन सदस्य तीनों के अलग हैं और कोई अगर एक्स्ट्रा कोई आता है तो उसके लिए अलग है। ऊपर से पंडित जी कपड़े फेंक रहे हैं क्योंकि मेरा बस का नहीं है बार बार ऊपर चढ़ना, तो वो ऊपर से फेंक देते हैं। तो मैं यहाँ पर जो है ना सारे कपड़ों की आकर घड़ी करूँगी। वीडियो का बस यहीं एंड करूँगी। मिलूंगी आप सबसे नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करना। मिलेंगे आप सबसे नेक्स्ट।